नमस्कार दोस्तो, exams exclusive में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पे देनिक प्रिशन डिसकस करते हैं MCQs टाइप की जो की mainly targeted होते हैं UPSC वालों के लिए और दोस्तो यह lesson हमारा पूरा का पूरा हिंदी भासा में होता है अगर यही lesson आपको English language यानिके अंगरेजी भासा में देखना है तो description box के अंदर link available है आप जस्तो उस पर click की जिए और उस lesson पे चले जिए दोस्तो एक request है आपसे, what for new India एक नहे भारत का निर्मान करें, चलो हम मतदान करें ये एक slogan हमने बना दिया है तो vote करना है और vote करना अती आवशक है ये आपका अधिकार भी है और जिम्मेवारी भी है तो दोस्तो बहुत सारे link available है description box के अंदर जैसे कि ये वाला इसके द्वारा आप इस lesson की PDF डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो मैं हूँ धीरश शर्मा तो चलिए आज का लेसन शुरू करते है दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं आज है 8 मई 2019 और जैसा कि मैंने आपको कहा यह पार्ट हंगरेजी में भी उपलब्ध है और link विवरण में दिया गया है friends this lesson available in English also and link given in description box तो चलिए आज का पहला प्रशन शुरू करते हैं दोस्तो यह रहा आज का पहला प्रशन हाल ही में किस उचन्यालने जीरो पेंडेंसी नामक पाइलेट प्रोजेक्ट आरंब किया है देखी अपने पास यहाँ पर 4 उप्षन है पहला है लखनव उचन्यालने दूसरा चंदिगड उचन्यालने तीसरा दिल्ली उचन्यालने और चोथा मुंबई उचन्यालने यानिकि हाई कोट की यहाँ पर बात हो रही है तो सही उत्तर कौन सा है देल्ली हाई कोट यानिकि दिल्ली उचन्यालने option c हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही है तो चलिए इसकी व्यक्ख्या देखते हैं दोस्तों यह है इसकी व्यक्ख्या देखिए zero pendency courts project दिल्ली उच्च न्याल्ले का एक pilot project है जिसका क्रिजानवियन दिल्ली के विबिन अधीनस्त न्याल्लों में किया जा रहा है इसके द्वारा विबिन परकार के मामलों के लिए समय सीमा तथा न्याय धीसों की संख्या निस्चित करने में सहायता मिलेगी इसलिए हमने इसको क्या बोला है pilot project हमने नहीं newspaper ने बोला है और उमीद है कि इस प्रशन से संबंदित कोई doubt नहीं होगा कोई संका नहीं होगी अगर है तो comments के द्वारा आप पूछ सकते हैं या फिर direct message कर सकते हैं मेरे facebook के page पे तो चलिए अगले प्रशन को देखते हैं प्रशन नमर 2 नमिल लिखित में से किस देश में G7 सिकर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा देखिए दोस्तों अपने पास यहाँ पे चार option है Australia, Chile, भारत और France तो कौन से में जो यह G7 सिकर सम्मेलन है वो आयोजित किया जाएगा option D यानि कि France के अंदर ठीक है option D हमारा यहाँ पे सही हो गया तो चलिए इसकी व्यक्ख्या देखते है दोस्तों यह है इसकी व्यक्ख्या भारत को Australia, Chile, दक्षिन अफरिका के साथ G7 देशों के सिकर सम्मेलन के लिए आधिकारिक रूप से आमंत्रित किया गया G7 का मतलब क्या है Group of 7 Countries यह इसका मतलब एक छोटा सा हम इसको समझ सकते हैं इस प्रकार से दोस्तों इस सिकर सम्मेलन का आयोजन 24 से 25 अगस्त 2019 के दोरान France के BR-8 में किया जाएगा France का एक सहर है BR-8 यहाँ पे किया जाएगा इसको याद रखी है न हो सकता UPSC यहाँ से प्रशन बना के पूछ ले और कभ आयोजित किया जाएगा कौन-कौन से देश इसके अंदर है यह सारी चीजी आपको पता होनी चाहिए ठीक है और उमीद है कि इस प्रशन से सम्मनित कोई डाउट नहीं होगा तो चलिए अगले प्रशन को देखते है प्रशन नमबर तीन हाल ही में किस भारती राजनिता ने अमेरिकी रास्टपती डोनाल टरम को पचाड़ते हुए विस्व में दूसरे सबसे अधिक ट्विटर फोलोवर बनाने का रिकोर्ड कायम किया है पहला है सुष्मा सवराज नहीं दूसरा राहूल गांधी नहीं तीसरा अमिट्सा बिलकुल नहीं और ऑप्शन डी बिलकुल सही है यानकी नरेंदर मोदी जो हमारे प्रधान मंत्री है ठीक है इसकी जो व्यक्ख्या है वो देखते है दोस्तों ये है इसकी व्यक्ख्या अब जो आकड़े हैं वो जान लेते हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी सोशल नेट्वर्किंग वेबसाइट फेस्बुक पर अमेरिका के राष्टपती डोनाल ट्राम्प और ब्राजिल के नए राष्टपती जायर बॉल्शोनारो को पचाड़ते हुए सबसे आगे निकल गए है फेस्बुक पर जो हमारे प्रधान मंत्री जी है उनके करीब-करीब 4.35 करोड लाइक्स तो आधिकारिक पेज पर 1.37 करोड लाइक्स मिले हैं अमेरिका के राष्टपती डोनाल ट्राम के पास 2.3 करोड लाइक्स के साथ जहां दूसरे स्थान पर हैं तो ये सारे आकड़े थे और ये मतलब हो सकता है UPSC कहीं से पूछ ले जरूरी नहीं कि पूछे ही पूछेगा इसको मतलब घुमा फिरा के कहीं से पूछ सकता है ना इसलिए ये प्रशन यहां पे रखा गया है तो चलिए अगले प्रशन को देखते हैं प्रशन नमबर 4 अमेरिका ने हाल ही में किस देश के साथ चल रही व्यापार वारता की धीमी प्रगती से हतास होकर इसी सपता से 200 अरब डोलर की वस्तियों पर आयात सुल्क बढ़ाने का विचार कर रहा है आपने पास यहां पे 4 अप्शन है चीन, नेपाग, रूस और जापान तो देखिए कौन सा यहां पे लग रहा है आपको लगने से बात नहीं बनती है निउस्पेपर के अंदर जो दिया हुआ था वो ही आपका उत्तर होगा तो पहला देखिए चीन, यानि यह चाइना यह वाला बिल्कुल ठीक है अप्शन ए हमारा सही हो गया, तो चलिए इसकी व्यक्ख्या देखते हैं दोस्तों यह है इसकी व्यक्ख्या देखिए अमेरिका ने हाल ही में चीन के साथ चल रही व्यापार वारता की धीमी प्रगती से हतास होकर इसी सब्ता से 200 अरब डोलर की चीनी वस्तिवों पर आयात सुल्ख बढ़ाने का विचार किया है, ठीक है और इसका विचार कर रहा है बढ़ा भी सकता है और नहीं भी तो ये थी इसकी व्यक्ख्या और उमीद है कि सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा, अगर कहीं कोई संका रहती है, किसी भी प्रकार की चाए छोटी हो चाए बढ़ी हो, आप कमेंस के द्वारा पूछ लीजिए, और बहुत सारे लोग कमेंस के द्वारा नहीं पूछते हैं, डारेक्ट मैसेज करते हैं, तो आप भी डारेक्ट मैसेज कर सकते हैं मेरे फेस्बूक के पेज़ पे ठीक है, जिसका जो लिंक है वो मैंने शुरुआत की जो स्लाइड है उसके अंदर दिया हुआ था, तो चलिए अगला प्रशन देखते हैं प्रशन नुबर पाच विस्ट्व अस्थमा दिवस 2019 का थीम क्या है, दोस्तों पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो विस्ट्व अस्थमा दिवस है, यानि कि वर्ल्ड अस्थमा डे कब मनाया जाता है, मैं आपको बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा कि वर्ल्ड अस्थमा डे कब मनाया जाता है, क्योंकि जो इंग्लिस वाला लेसन आप एक बार उसमें चेक कीजी, वहाँ पे हमने इसके डिसकस किया है तो चलिए इसकी व्याक्या देखते हैं दोस्तों ये है इसकी व्याक्या, देखिए विस्व अस्थमा डिवस प्रतेक वर्स के मैं महीने के पहले मंगलवार को पूरे विस्व में मनाया जाता है, ठीक है ये तो एक मतलब आप कह सकते हैं लोजिक सा हो गया कि मई महीने का जो पहला मंगलवार है उसको मनाया जाता है लेकिन बात ये है कि 2019 में कब मनाया गया तो आप समझी जाएंगे कि कब मनाया गया चेक कर लीजी एक बार कि पहला मंगलवार कब था या फिर अगर मतलब सीधा सीधा डेट जानने है आपको तो इंगलिस वाले lesson पर चलेजिए, जो उसका link है, वो मैंने description box के अंदर दिया हुआ दोस्तो, वर्स 2019 के लिए, विश्व अस्थमा दिवस का जो विशे है, वो क्या था? Stop for Asthma, stop for Asthma, ठीक है? यह है इसकी विशे, यहनके theme थी यह है, और उमीद है कि इस प्रशन से समंदित कोई संका नहीं होगी, कोई doubt नहीं होगा, और इस lesson में भी कोई doubt नहीं होगा, अगर है, तो पूछ लिजिए, मैं यहाँ पर ही हूँ, आप कभी भी पूछ सकते हैं, जितना जल्दी हो सकेगा, उतना जल्दी मैं आपको उतर देने की कोसिस करूँग पे, दोस्तो अगर यही लेसन आपको इंग्लिक्स लेंग्विज यानकी अंग्रेजी भासा में देखना है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक अवेलेबल है, आप दोस्तो पे क्लिक के जिए और उस lesson पे चले जिए, ठीक है, दोस्तो हमने एक बात की थी, आई